पढ़ेंगे अपवाह तंत्र। पहले आप EXAMJI channel को सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन मेरी मोटिवेशन है। अब हम स्टार्ट करते हैं अपवाह तंत्र। Rajasthan के अपवाह तंत्र को तीन भागों में बांटा जाता है। पहला है अरब सागरीय नदियाँ जो 17 परसेंट है, अंतःप्रवाही ये 60 परसेंट सबसे ज़्यादा, और बंगाल की खाड़ी की नदियाँ 23 परसेंट। अब नोट करने वाली बात कि Rajasthan में अंतःप्रवाही नदियाँ सर्वाधिक पाई जाती हैं। कारण यहाँ मरुस्थल का विस्तार सर्वाधिक है। क्योंकि Rajasthan में अंतःप्रवाही नदियाँ सर्वाधिक पाई जाती हैं तो इसका रीज़न ये है क्योंकि यहाँ मरुस्थल का विस्तार भी क्या है, सर्वाधिक है। अरावली को Rajasthan की जल विभाजक रेखा कहा जाता है क्योंकि यह बंगाल की खाड़ी और अरब सागर की नदियों को अलग करती है। इधर बीच में अरावली तो इधर अरब सागरी और इधर बंगाल की खाड़ी। Rajasthan में सतही जल 1.16 परसेंट और भूमिगत जल 1.69 परसेंट है। अब भूमिगत जल जो है कुल ब्लॉक 249, डार्क जोन में या 198 और क्रिटिकल तो 140 है और सुरक्षित जोन जो है वो 25 है। ठीक है, अब अरब सागरीय नदियाँ नदियाँ हैं कौन सी? लूनी, माही, पश्चिमी बनास और साबरमती। ठीक, अब ये आप देख सकते हैं, ये रहा अपना Rajasthan. इसमें कौन कौन सी प्रवाह है? पहले लूनी है, ठीक है, जो कि नागपहाड़ी से आ रही है, उसी के साथ कच्छ का रन आ जाता है यहाँ, ये गुजरात का है। ये जो साबरमती है ये भी जा रही है, पश्चिमी बनास नदी, माही, ये कुछ इस तरह से आती है, तो क्योंकि ये कुछ एरिया टच कर रही है Rajasthan का, मेहन झील अमरेलू अमरेरू पहाड़ी से, तो इसे हम Rajasthan की भी मान लेते हैं। अब लूनी नदी का उद्गम क्या है? नाग पहाड़ी जो कि अजमेर में है, संगम इसका कच्छ का रन जो कि गुजरात में है और लंबाई 495 किलोमीटर और Rajasthan में 350 है। अपवाह क्षेत्र क्या है? अपना बजाज, तो अपना बजाज आपने याद रखना है, यानी कि अजमेर पाली, तो अपवाह आ रहा है ना यहाँ पे, तो अपना बजाज याद रखना। अजमेर पाली नागौर बाड़मेर जालोर जोधपुर। सहायक नदियाँ क्या है? सुक्की बांडी खारी जो जवाई से मिली, तो सुक्की मतलब सुकड़ी या जोजड़ी, आप इससे याद रख सकते हैं। बांडी बांडी खारी ये नाम है, जोजड़ी जवाई सागी मिठड़ी जीलड़ी और गुहिया। अब ये जो सरस्वती नदी है ये कैसे जा रही है, ये कुछ कुछ उसमें मिलते रहते हैं। अब ये आप देख रहे हैं कि कुछ कुछ इसमें पार्ट्स मिल रहे हैं, जैसे सरस्वती जो कि अजमेर से नाग पहाड़ी और सागरमती के बीच में आ जाती है, जोजड़ी नागौर में है, इसी के कॉर्नर पे आ जाती है, संगम इसका बाड़मेर में है। पाली में गुहिया और बांडी ये रासायनिक नदी में है, लीलड़ी ये उद्गम इसका पाली में ही है, इन सब का मीठड़ी सुखड़ी और जवाई खारी ये जालोर में है, ये वाली नदी, ठीक है। संगम इसका कच्छ का रन है और नेहर रन जालोर में से ये निकलती है लास्ट में। नोट करने वाली बात, लूनी के उपनाम क्या है? सागरमती, लवणवती, आधी मीठी, आधी खारी, अंतःसलीला नदी, ये सारे लूनी के एग्जाम्पल्स हैं, इसके नेम्स हैं। रेल नाड़ा लूनी के अपवाह क्षेत्र को कहा जाता है, इसका विस्तार मुख्यतः किसमें है? जालोर में है। जोजड़ी लूनी नदी में दाईं ओर से मिलने वाली जो ये एकमात्र नदी है और लूनी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम अरावली से नहीं है वो जोजड़ी है, इसका नहीं है कोई, ठीक है। बालोतरा क्या है? ये बाड़मेर में है। लूनी का पानी इसमें क्या होता है? खारा होता है और बाढ़ इसी क्षेत्र में आती है। अब इसमें देखते हैं Rajasthan के कुल अपवाह तंत्र में लूनी का योगदान कितना है? टेन पॉइंट फोर्टी परसेंट है। लूनी नदी से संबंधित बांध कौन कौन से हैं? तो जसवंत सागर या पिचियाक बांध, ये जोधपुर, ठीक है, इसमें लूनी नदी है। हेमावास बांध, ये पाली बांडी नदी है इसमें। जवाई बांध, ये पाली जवाई है। और बांकली ये जालोर सुकड़ी है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अब जवाई बांध क्या है? पाली में स्थित है, जो कि पश्चिमी Rajasthan की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना है। इसी कारण इसे मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं। किसे कहते हैं? तो ये जो जवाई बांध है इसमें से ये जो पानी आ रहा है, जवाई बांध में पानी की कमी होने पर जलपूर्ति जलपूर्ति जो है वो सही जल सुरंग से की जाती है। अब सही जल सुरंग क्या करती है? Rajasthan की ऐसी प्रथम, ये प्रथम पहले तो जल सुरंग है और इसकी स्थिति उदयपुर से है, फिर जवाई में जलापूर्ति होती है। माही नदी, इसका उद्गम है मेहंद झील अमरेलू अमरेरू पहाड़ी, ये विंध्याचल पर्वतमाला मध्य प्रदेश से है और इसका संगम खंबात की खाड़ी गुजरात है। लंबाई इसकी 576 Rajasthan में और अपवाह क्षेत्र इसका बांसवाड़ा और डूंगरपुर है। अब सहायक नदियाँ क्या हैं? ए अन्ना चारपाई में सोजा, तो ए यानी कि एराव, अन्ना यानी कि अन्नास, चारपाई मतलब चाप, मे मतलब मोरेन, सो मतलब सोम और जा मतलब जाखम। अब यहाँ आपको कुछ ये संगम दिख रहा होगा, यहाँ से स्टार्ट करते हैं जाखम से, तो ये प्रतापगढ़ है और फिर उसके पहले है सोम, ठीक है, ये सोम नदी, ये सारे संगम है। अब इसमें लिखा हुआ है बीच मेड़ा, बेणेश्वर धाम, डूंगरपुर, त्रिवेणी संगम यहाँ पे आता है। त्रिवेणी मतलब तीन नदियाँ मिलती हैं उसमें, ठीक है। अब प्रतापगढ़ का कांटल जो है यहाँ पे आपको टी शेप दिख जाएगी, बीच में यहाँ पे कागदी पिकअप है और माही बाजार सागर बांध है, ये बांसवाड़ा से रिलेटेड है। खादू गांव ये भी बांसवाड़ा है और Rajasthan में यहाँ पे प्रवेश होता है। फिर है मेहंद झील, अमरेलू पहाड़ी विंध्याचल में है ये, Rajasthan अपना ये वाली बाउंड्री है। कडाना बांध ये जो है वो खंबात की खाड़ी के यहाँ पे मध्य बना हुआ है।
उसके बाद माही के उपनाम क्या है? वागड़ की गंगा, आदिवासियों की गंगा, काठल की गंगा, दक्षिणी Rajasthan की स्वर्ण रेखा, ये माही के नाम है। त्रिवेणी संगम, अब कांठल का मतलब वैसे आप जान लीजिए ये क्या होता है, किनारा होता है इसका मतलब। त्रिवेणी संगम, बेनेश्वर धाम या नवा टापरा, नवा टापुरा भी कहते हैं, ये सोम, माही और जाखम, ये तीन नदियाँ मिलती हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, त्रिवेणी। माघ पूर्णिमा को मेले का आयोजन होता है जिसे कुंभ या आदिवासी का कुंभ कहते हैं। इस मेले में सर्वाधिक आने वाली जाति कौन सी है? भील जाति। कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली विश्व की एकमात्र नदी जो है वो भी यही है। अब ये किसकी बात हो रही है? त्रिवेणी संगम की बात हो रही है ना। तो यहाँ पे है सुजलम सुफलम परियोजना, माही की सफाई के लिए चलाया गया प्रोग्राम था। सुजलम परियोजना में क्या था, ये बाड़मेर में है और संचालक इसकी बार्क थी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ट्रॉम्बे द्वारा ये संचालित थी। उसके बाद Rajasthan के दक्षिण से प्रवेश कर पश्चिम की ओर बहने वाली नदी माही ही है। माही की बांध परियोजनाएं क्या है? माही बजाज सागर परियोजना बांसवाड़ा, ठीक, ये उद्गम भी है। कागदी पिकअप बांध, ये भी बांसवाड़ा। कडाना बांध गुजरात, सोम कागदर परियोजना उदयपुर, सोम कमला अम्बा डूंगरपुर, जाखम बांध प्रतापगढ़, ये संगम की ओर जाते हैं, ठीक है। माही बजाज संगम जो सागर बांध परियोजना है ये Rajasthan गुजरात के द्वारा संचालित बहुउद्देशीय परियोजना है, 45 रेशो 55 में। इसकी स्थिति है बोरखेड़ा बांसवाड़ा। विशेष इसमें बात जानने वाली, Rajasthan की सबसे लंबी बांध परियोजना है ये 3.109, आदिवासी क्षेत्र में सबसे बड़ी परियोजना है। इस परियोजना से उत्पादित जल जो है उसमें विद्युत क्या है, फर्स्ट स्टेज में 25 मेगावाट और मल्टीप्लाई टू यूनिट सो 50 मेगावाट, और दूसरी यूनिट में 45 मेगावाट और टू यूनिट तो 90, तो ऑल इन ऑल 140 मेगावाट। Rajasthan के आदिवासी क्षेत्र को विद्युत आपूर्ति की जाती है इससे। अब है जाखम बांध, तो स्थिति इसकी कहाँ है? सीता माता अभ्यारण्य प्रतापगढ़ और Rajasthan के सबसे ऊंचा बांध है। पश्चिमी बनास उद्गम क्या है इसका? नया सानवारा सिरोही, संगम लिटिल कच्छ रन गुजरात, अपवाह क्षेत्र इसका सिरोही। उसके बाद सहायक नदियाँ इसमें क्या है? कुकड़ी सुकली। नोट करने वाली बात, आबू जो है वो सिरोही और डीसा नगर जो गुजरात है इस नदी के किनारे स्थित है। साबरमती नदी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, उद्गम इसका पडराना पहाड़ी उदयपुर से है और संगम इसका खंभात की खाड़ी में है। लंबाई इसकी 416 किलोमीटर, लेकिन Rajasthan में ये 45 ही है। अपवाह क्षेत्र इसका उदयपुर 1% है। इसकी सहायक नदियाँ क्या है? वैसे है मेमा वा चाहिए, वेतरक, सेई, हथमती, मेशवा, मानसी माजम, वाकल, ये इसके कुछ उप नदियाँ हैं, मतलब जो साथ साथ मिलती रहती हैं, ठीक है। साबरमती जो है वो नदी के किनारे प्रमुख शहर कौन कौन से?
इसकी सहायक नदियों की जल सुरंग जो है, सही जल सुरंग स्थिति इसमें उदयपुर टू पाली, विशेष इसमें Rajasthan की पहली जल सुरंग। ये जो ऊपर वाला Topic है ये आगे करेंगे अपने, ठीक है। मानसी बाकल जल सुरंग, इसकी स्थिति उदयपुर, Rajasthan की सबसे लंबी जल सुरंग 11.2 और देवास मोहनलाल सुखाड़िया परियोजना को ये जल पूर्ति करती है। इसके बाद है अंत्य प्रवाही नदियाँ, ये हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, keep subscribe exam.